नमस्कार दोस्तों, हरियाणा में एचएसएससी की तरफ से सीईटी कॉमन एंट्रेंस टेस्ट के रजिस्ट्रेशन हो रहे हैं। इसमें जो रजिस्ट्रेशन हो रहे हैं उसके लिए ज़रूरी अपडेट है। जो साथी पहली बार ये वीडियो देख रहे हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करो और वीडियो को लाइक ज़रूर करें। आपकी एक लाइक मुझे नई वीडियो सही जानकारी के साथ नई वीडियो बनाने के लिए प्रेरित करेगी। तो दोस्तों सीईटी का ग्रुप सी और ग्रुप डी के लिए जो है रजिस्ट्रेशन हो रहा है। जो साथी हरियाणा में ग्रुप सी और डी के लिए जो है नौकरियों की तलाश में है तो उनको ये रजिस्ट्रेशन करवाना कंपलसरी है, ठीक है। और इसके अलावा जो दूसरी वैकेंसियाँ है जो ग्रेजुएशन के बेस पे होती हैं तो उसके लिए ये कंपलसरी नहीं है। मेन है आपका ग्रुप सी और डी से जुड़ी कोई भी सरकारी नौकरी है तो उसके लिए रजिस्ट्रेशन करवाना बहुत ज़रूरी है। और इसके जो मेन है डिटेल में आपको यहाँ पे बता देता हूँ। हरियाणा कॉमन एंट्रेंस टेस्ट का जो फार्म है 2021 में फॉर्म भरना स्टार्ट हुआ था आपका, जनवरी में स्टार्ट हो गया था 2021 में। उसके बाद जो है अभी तक इसकी कोई लास्ट डेट अभी कंफर्म नहीं हुई है। हालाँकि जो इसकी एग्ज़ाम डेट है जून माह में कंफर्म की गई है, 4 जून से 12 जून तक, लेकिन उसमें भी जो है बदलाव होने के चांसेस है, क्योंकि उस टाइम जो है यूपीएससी से रिलेटेड या और दूसरे जो एग्ज़ाम है वो क्लैश कर रहे हैं, तो उस बेस में जो है इसकी जो है एग्ज़ाम डेट कुछ दिन आगे की जा सकती है। फार्म भरने की यदि हम फीस करें, फीस की बात करें तो यहाँ पे जनरल कैटेगरी में जो मेल कैंडिडेट है, मेल कैंडिडेट के जनरल और ईडब्ल्यूएस में पाँच सौ रुपये की फ़ीस कटती है, और जो एससी और बीसी कैटेगरी है उसकी यहाँ पे ढाई सौ रुपये फ़ीस कटती है। जनरल कैटेगरी में जो फीमेल कैटेगरी है उसकी भी ढाई सौ रुपये की फ़ीस ही कटती है। फ़ीस आप ऑनलाइन मोड में अप्लाई कर सकते हैं। और जो फार्म भरने के लिए क्वालिफिकेशन है दसवीं, बारहवीं, ग्रेजुएशन, पोस्ट ग्रेजुएशन सभी इसमें रजिस्ट्रेशन करवा सकते हैं। जो कोई इसमें रजिस्ट्रेशन करवाना चाहता है तो ज़्यादा से ज़्यादा जितनी उसकी जो क्वालिफिकेशन है सभी को अपडेट ज़रूर करवाए और ओरिजिनल डॉक्यूमेंट स्कैन करवाने की कोशिश करें। यदि आप फोटोकॉपी अपलोड करते हैं तो उस पर अपने सेल्फ डिक्लेरेशन ज़रूर करें, मतलब सेल्फ अटेस्टेड करें उसको ज़रूर, और साफ साफ फोटोकॉपी अपलोड करवाए। एज लिमिट है 18 से 42 साल के जो युवा है वो इसको अप्लाई कर सकते हैं, कैंडिडेट है वो उसको अप्लाई कर सकते हैं। और यहाँ पे जो वैलिडिटी, वैलिड वैकेंसी टाइप है, यहाँ पे ग्रुप सी और डी की जो वैकेंसी है उन सभी के लिए वैलिड रहेगा। तीन साल तक ये वैलिड रहेगा, यानी कि एक बार अभी आपने जैसे फॉर्म भर रहे हो और इसको आपने क्लियर कर दिया तो अगले तीन साल तक ये आपका सीईटी मान्य रहेगा। उसके बेस पे आप सभी फार्म इसके अप्लाई कर सकते हैं। सिलेक्शन प्रोसेस है दोस्तों, इसमें स्क्रीनिंग टेस्ट है और आपका जो है टेस्ट के बेस पे भी इसमें काम होगा, जिसका टेस्ट क्लियर हो जाएगा, परसेंटेज के बेस पे डिक्लेयर हो जाएगा, तो वो आगे फार्म भरने के लिए एलिजिबल होगा। उसके जो सेकंड स्टेप है वो अगली भर्ती में स्टार्ट होंगे।
रिक्वायर्ड डॉक्यूमेंट है इसमें फार्म भरने के लिए आपके जो डॉक्यूमेंट लगते हैं, फैमिली आईडी सबसे ज़रूरी है। यदि आप हरियाणा से बिलोंग करते हैं, हरियाणा के रेजिडेंस है, तो आपको फैमिली आईडी आपके पास होनी ज़रूरी है। दसवीं, बारहवीं, ग्रेजुएशन, पोस्ट ग्रेजुएशन, ये सब ई आपके पास होनी ज़रूरी है। यदि आपके पास दसवीं और बारहवीं है तो आप उसके बेस पे भी रजिस्ट्रेशन करवा सकते हैं। खाली दसवीं है तो उसके बेस पे भी रजिस्ट्रेशन करा सकते हैं। यदि आपने जो है क्वालिफिकेशन आपकी पोस्ट ग्रेजुएशन लेवल की है तो सभी मार्कशीट अपनी अपलोड ज़रूर करवाएँ। और यदि आपकी क्वालिफिकेशन दसवीं, बारहवीं या ग्रेजुएशन तक जो भी है उसके बेस पे आप अपना रजिस्ट्रेशन ज़रूर करवाएँ। और जो जिसके पास आईटीआई या डिप्लोमा होल्डर है तो वो भी अपनी मार्कशीट उनको भी ज़रूर अपलोड करवाए, ठीक है। इसके अलावा कोई आपका एक्सपीरियंस लेटर, एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट है, जैसे आपने किसी सरकारी विभाग में या सरकार से अप्रूव्ड विभाग में आपने काम कर रखा है तो उसका एक्सपीरियंस आपको जो है उसमें अलग से पॉइंट मिलता है, तो आप एक्सपीरियंस लेटर ज़रूर अपलोड करवाएँ। और इसके अलावा दोस्तों यदि आपको कोई सी ई टी सी ई टी से रिलेटेड कोई भी हेल्प या जानकारी चाहिए तो आप नीचे दिए गए इन कॉन्टैक्ट नंबर पर और ईमेल आईडी पर जो है संपर्क कर सकते हैं। मान लीजिए आपके फार्म में कोई गलती हो गई है, उसको सुधारना चाहते हैं और सुधारने का उसमें आपको जो है ऑप्शन नहीं मिल रहा है, तो उससे रिलेटेड या कोई अन्य जानकारी आप जो है हेल्पलाइन नंबर पे बात करके ले सकते हैं। तो दोस्तों सीईटी से जुड़ी सभी जानकारी पाने के लिए मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो अच्छी लगे तो इसको लाइक ज़रूर करें दोस्तों, क्योंकि आपका एक लाइक मुझे नई वीडियो बनाने के लिए प्रेरित करेगा। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों। जय हिंद, जय भारत।